Hello friends, welcome to wise Gyan. आज हम लोग motor vehicle act 1988 के chapter 13 offences, penalties and procedures के बारे में डिस्कस करेंगे। जो यहाँ पर सेक्शन है टोटल 177 से लेकर 210 तक टोटल सेक्शन है। तो हम लोग यहाँ पर जो आज सेक्शंस कवर करेंगे 177 से लेकर 190 तक सेक्शन आज कवर करेंगे। जो नेक्स्ट बचा हुआ सेक्शंस है उसे हम नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर जो अमेंडमेंट हुए 2019 के जो अमेंडमेंट हुए उसमें सबसे ज़्यादा मेजर चेंजेज पेनल्टीज को लेकर हुई है। तो हम लोग यहाँ पर जो मेजर चेंजेज हुए हैं, जो भी चेंजेज हुए हैं, जो प्रीवियस जो चेंज थे, जो पेनल्टीज थे, और अभी 2019 के अमेंडमेंट के बाद क्या पेन-, पेनल्टीज में चेंजेज हुए उसे भी साथ में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आप लोग जब इसे पढ़ रहे हैं तो आप लोग ज़रूर कॉपी में नोट्स बनाएं ताकि आप लोगों को बाद में दिक्कत ना हो। जो भी चीज़ें हैं जो अमेंडमेंट के हैं तो उसे आपको कॉलम बना लेना कि प्रीवियस क्या था और अमेंडमेंट के बाद 2019 के बाद क्या-क्या चीज़ें चेंजेज हुए और किस सेक्शंस में और हर सेक्शन में क्या चीज़ें हैं, तो पहले क्या था और अभी क्या है, तो उसे आप एक नोट्स बना लीजिएगा तो बाद में आपको रिवीजन करने में आसानी होगा। शुरू करने से पहले समझते हैं कि अमेंडमेंट जो हुए हैं 2019 के और जो बिफोर अमेंडमेंट की चीज़ें वो किस तरह से यहाँ पे लिखा गया है। ओके, तो जो भी बोल्ड में लिखा गया है वो अमेंडमेंट के बाद की चीज़ें हैं, जो बोल्ड में नहीं है ओके वो चीज़ें अमेंडमेंट से बिफोर की चीज़ें हैं। ओके, तो आपको इस तरह से आपको कॉलम बना लेना है, बिफोर अमेंडमेंट यहाँ पे करना है और आफ्टर अमेंडमेंट 2019। ओके, तो यहाँ पे आपको इस तरह से आप नोट्स बनाएं तो आपको क्लियर रहेगा और आप रिवीजन कर सकते हैं आराम से बाद में जब आप करिएगा। Section 177 general provision for punishment of offences, तो जो भी OFFENCES है उसके लिए क्या पनिशमेंट मिलेगा वो चीज़ें यहाँ पर डिस्कस है। तो आपको जैसे यहाँ पे हर चीज़ें के लिए, OFFENCES के लिए, हर अपराध के लिए पेनल्टीज, पनिशमेंट, सजा, जो भी पेनल्टीज है वो सब चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। ऐसा बहुत सारे चीज़ें हैं मेंशन नहीं है अगर motor vehicle act 1988 में, तो उसके लिए क्या जिक्र होगा। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पे जिक्र नहीं है और वो अपराध होता है, ऑफेंस होता है, तो उसके लिए क्या पनिशमेंट होगा। तो अगर कोई फर्स्ट टाइम ऐसा ऑफेंस करता है जो यहाँ पे जिक्र नहीं है तो उसके लिए पहले जो लगता था 100 रुपीज़ लगता था, लेकिन अब इसे बढ़ा के अमेंडमेंट 2019 के बाद उसे 500 रुपीज़ कर दिया गया है।
ओके, और जो सेकेंड टाइम अगर इसी जो ऑफेंस है, अपराध है, उसे सेकेंड टाइम करता है तो इस केस में पहले 300 रुपीज़ था जिसे अब बढ़ा के 1500 रुपीज़ कर दिया। मतलब जो अब अगर सेकेंड टाइम करता है कोई भी प्रोविजन जो मेंशन नहीं है motor vehicle act 1988 में OFFENCES के बारे में, तो अगर वो सेकेंड टाइम करता है तो डेढ़ हज़ार रुपया और फर्स्ट टाइम करता है तो 500 रुपये का फाइन लगेगा। पहले क्या था 100 रुपीज़ और 300 रुपीज़। ये दोनों चीज़ों को आपको इस तरह से लिख लेना है कि बिफोर यहाँ पे 100 रुपीज़ जो general provision for punishment of offences और सेकेंड टाइम के लिए 300 रुपीज़ और यहाँ पे 500 रुपीज़ और 1500, 1500 रुपीज़। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है section 177 A penalties for contravention of regulation under section 118। Okay, तो सेक्शन 118 के थ्रू जो भी पेनल्टीज होती है, ये जो सेक्शन 177 ए है इसे ऐड किया गया है 2019 के अमेंडमेंट में। ओके, तो जो सेक्शन 118 है, आपको समझना होगा कि जो सेक्शन 118 क्या है, हम लोगों ने पढ़ा था ड्राइविंग रेगुलेशंस है, मतलब ड्राइविंग के जो रूल्स रेगुलेशन है वो चीज़ें यहाँ पर मेंशन, जो सेक्शन 118 में है वहाँ पर मेंशन है कि आपको कितने स्पीड में चलाना है। ये ड्राइविंग रेगुलेशंस को अगर आप फॉलो नहीं करते तो उस केसेस में आपको fine shall not be less than 500 rupees. Means कि मैक्सिमम मिनिमम जो आपको कम से कम आपको जो फाइन लगेगा अगर आप 118 सेक्शन को आप वायलेट करते हैं तो 500 रुपये का आपको जुर्माना लगेगा, but may extend to 1000 rupees. Means कि 500 से लेकर मिनिमम 500 रुपये से लेकर 1000 रुपये तक फाइन लग सकता है अगर आप पेनल्टी आपको सेक्शन 118 को आप वायलेट करते हैं, इसकी उल्लंघन करते हैं तो। Section 178 penalties for travelling without pass और ticket and for dereliction of duty on the part of conductor and refusal to ply contract carriage etcetera. Means कि जो भी पेनल्टीज है जो विदाउट टिकट ट्रैवल करते हैं बसेस में, पब्लिक प्लेसेस, पब्लिक बसेस में या पब्लिक जो भी व्हीकल्स है उसमें, या जो ड्यूटी है कंडक्टर का, मीन्स कि जो ड्यूटी है वो अगर वो अच्छे से नहीं करते हैं कोई भी जो कंडक्टर है या जो एजेंट है उसमें, तो उसके लिए क्या पेनल्टीज है वो यहाँ पर जिक्र है। सब सेक्शन 1 में कि जो भी ट्रैवल करते हैं स्टेज कैरेज में या जो पब्लिक प्लेसेस बसेस हैं उसमें, तो उसके पास अगर कोई एजेंट है या जो कोई कंडक्टर है अगर उससे टिकट की मांग करते हैं और वो प्रॉपर पास या टिकट शो करने में फेल हो जाते हैं तो उस केस में उसे 500 रुपीज़ का पनिशमेंट मिल सकता है। मीन्स कि टिकट का जो फेयर है वो भी लग सकता है या उससे अधिक 500 रुपये तक उसे फाइन लग सकता है। अगर कोई कंडक्टर है अगर वो कंडक्टर फेल्स होता है, मीन्स कि सब टिकट सप्लाई करने से रिफ्यूज करता है या इनवैलिड टिकट सप्लाई करता है, ओके, मीन्स कि कंडक्टर मिस ये इसका यूज करता है, मिस यूज करता है इस टिकट देने में या जो भी, तो इस केसेस में अगर वो जो टू व्हील या थ्री व्हील के जो व्हीकल्स है इसके लिए उसे फिफ्टी रुपीज़ का जुर्माना लगेगा। ओके, जो कंडक्टर है। अगर दूसरे कोई व्हीकल है जो दो व्हील और थ्री व्हील के, जैसे ऑटो हुए, टेम्पू हुए, ये सब चीज़ें क्या होते हैं, थ्री व्हील के होते हैं, जो बाइक होते हैं, तो इस केसेस में इसको फिफ्टी रुपीज़ का जुर्माना लगेगा अगर वो टिकट का सप्लाई अच्छे से नहीं करता है तो। अगर इसको छोड़कर दूसरी कोई व्हीकल्स है तो उसमें पहले क्या लगता था, टू हंड्रेड रुपीज़ लगता था जुर्माना। ओके, टू हंड्रेड रुपीज़ का जुर्माना लगता था, लेकिन अब इसे अमेंडमेंट में फाइव हंड्रेड रुपीज़ का जुर्माना लगेगा। ओके, इसे आप जरूर नोट कर लें कॉपी में। Okay, section 179 disobedience of orders, obstruction and refusal of information. तो जो भी इंफॉर्मेशन है या जो भी कोई जो एक्ट के थ्रू जो भी लॉ है उसको अगर अवमानना करता है, कोई ऑर्डर्स निकलते हैं उसके अवमानना, अवमानना कोई करता है, तो इस केसेस में उसे क्या लगेगा, अगर कोई पेनल्टीज उसमें डिस्क्राइब नहीं किया गया तो उसके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज जो कि पहले लगता था अब उसे बढ़ा के टू थाउजेंड रुपीज कर दिया गया है इस केसेस में। अगर कोई जो सबसेक्शन टू है इसमें कही गई कि जो भी इंफॉर्मेशन है, कहीं पे मान लीजिए कि आपको आपने आरसी बनवाने गया या आपने डीएल बनवाने गया और वहाँ पे आपने रॉन्गफुली गलत इंफॉर्मेशन दिया, तो उस केसेस में भी पेनल्टीज जो प्रोवाइड नहीं है उस केसेस में, अगर कोई पेनल्टीज है उसमें अगर कोई ऑफेंस करते हैं और उसका पेनल्टीज डिस्क्राइब नहीं किया गया इस केसेस में, अगर रॉन्गफुली इंफॉर्मेशन देते हैं तो पहले फाइव हंड्रेड रुपीज़ था जो उसे बढ़ा के टू थाउजेंड रुपीज़ कर दिया गया है। ओके, और जो भी और उसे imprisonment for a term which may extend to one month, means कि उसे जेल भी हो सकता है एक मंथ का या दोनों हो सकता है। मीन्स कि अब के अनुसार उसे जेल भी हो सकता है या दो हज-, दोनों या दो हज़ार का फाइन भी हो सकता है या दोनों हो सकता है, जेल भी और दो हज़ार का फाइन भी। पहले क्या था, जेल एक मंथ का और पाँच सौ रुपये का फाइन, दोनों हो सकता था या एक हो सकता था। Okay, section 180 allowing unauthorised person to drive vehicles. तो जो भी व्हीकल्स को जो अनऑथराइज्ड पर्सन है, जैसे आपने सेक्शन थ्री और सेक्शन फोर को पढ़ा था, वहाँ पे डीएल होना चाहिए। अगर आपका व्हीकल है और आप किसी अनऑथराइज्ड पर्सन को देते हैं जिसके पास, जिसका अंडर एज है, जो, जो गाड़ी को चलानी, चलाने का योग्य नहीं है, उसकी योग्यता नहीं है, डीएल नहीं है, बहुत सारे केसेस हो सकते हैं। सेक्शन थ्री और सेक्शन फोर में जो मेंशन्स है उसके लिए अगर आपने अनऑथराइज पर्सन को ड्राइव करने के लिए आपने गाड़ी को दिया तो उस केसेस में जो ओनर है, जो व्हीकल्स का ओनर है, उसको इम्प्रिजमेंट हो सकता है, जेल हो सकता है थ्री मंथ्स का। ओके, और जो पहले जो फाइन थे वो एक हज़ार रुपये का था, जिसे बढ़ा के अब फाइव थाउजेंड रुपीज कर दिया गया। मीन्स कि motor vehicle act 1988 के अमेंडमेंट जो 2019 में हुए उसके अनुसार तीन मंथ का जेल और पाँच हजार रुपये फाइन हो सकता है। और पहले क्या था, वन थाउजेंड रुपीज का फाइन था, allowing unauthorised person to drive vehicle. इसमें किसको लगेगा, ओनर को ये सब फाइन लगेगा, पनिशमेंट मिलेगा। नेक्स्ट जो हमारा section 181 driving vehicles in contravention of section 3 और सेक्शन 4। तो जो सेक्शन 3 और सेक्शन 4 को यहाँ पे जो ड्राइव करते हैं व्हीकल्स को, उसको अवमानना करते हैं और तब व्हीकल्स को चलाते हैं, तो उस केसेस में जैसे कोई इससे मान लेते हैं ट्वेंटी इयर्स का हो गया और वो बोला कि मैं अठारह से ऊपर हूँ, अब मैं व्हीकल्स चला रहा हूँ, विदाउट उसके पास डीएल नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है और वो चला रहा है, तो उस केसेस में भी उसे फाइन और इम्प्रिजमेंट हो सकता है, जेल हो सकता है। तो जेल कितने महीने का, तीन मंथ्स का हो सकता है। और फाइन जो पहले था फाइव हंड्रेड रुपीज का, जो उसे बढ़ा के अब पाँच हजार रुपया कर दिया गया, फाइव थाउजेंड रुपीज या दोनों। ओके, मीन्स कि तीन महीने का जेल और पाँच हजार रुपीज का फाइन भी हो सकता है, और या दोनों हो सकता है। और पहले क्या था, पाँच सौ रुपये का फाइन और तीन मंथ का जेल। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है section 182 offences relating to licences. Means कि जो ऑफेंस है, मीन्स कि अपराध अगर कोई करता है लाइसेंस के प्रति, मीन्स कि इस तरह से जैसे यहाँ पे मेंशन है कि अगर किसी का लाइसेंस पहले रिवोक हो गया है या कैंसिल कर दिया गया और वो फिर क्या करता है, उसके लिए बिना उसके इंडोर्समेंट उसके बारे में बताए हुए, बिना बताए हुए प्रीवियसली जो रिवोक हुआ है या कुछ भी हुआ है उसके लाइसेंस के साथ, ड्राइविंग लाइसेंस के साथ, और उसके विदाउट उसके इंफॉर्मेशन दिए वो फिर से न्यू लाइसेंस लेके वो व्हीकल्स को चलाता है, तो उस केस में क्या होगा, उसे तीन मंथ का जेल हो सकता है, इम्प्रिजमेंट हो सकता है, जेल हो सकता है। और जो पहले जो फाइन था वो पाँच सौ रुपये था, जिसे बढ़ा के अब motor vehicle अमेंडमेंट जो हुए हैं 2019 उसे दस हजार कर दिया गया। मीन्स कि रॉन्गफुली उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है या उसे उसके जो लाइसेंस है उसको कैंसिल कर दिया, लेकिन वो बंदा क्या किया, फिर से जाकर किसी दूसरे जुरिडिक्शन एरिया से उसने रॉन्गफुली डीएल ले लिया और फिर से व्हीकल्स को चलाने लगा, तो इस केसेस में जो पनिशमेंट मिलेगा वो तीन मंथ का जेल या दस हजार फाइन लगेगा। पहले क्या था, पाँच सौ रुपये फाइन, इसे बढ़ा दिया गया दस हजार रुपये। ओके, सेक्शन 182 ए, एक सौ बिरासी ए, ये जो सेक्शन है इसे ऐड किया गया है 2019 के अमेंडमेंट में। ओके, तो इसमें क्या है कि जो भी पनिशमेंट मिलेंगे किस चीज़ों के लिए, अगर कंस्ट्रक्शन मेंटेनेंस, जो हम लोगों ने चैप्टर सेवन में पढ़ा था, ओके, चैप्टर सेवन में construction maintenance sale and alteration, means कि जो भी motor vehicle में अल्ट्रेशन करते हैं या कंपोनेंट में, तो उसमें क्या पनिशमेंट है। अगर कोई भी चीज़ें हैं जो मैन्युफैक्चरर है या इंपोर्टर है या डीलर है, अगर कोई ड्राइव या ड्राइवर्स है या जो भी चीज़ें हैं वो अल्टर करता है, मीन्स कि जो motor vehicle को अल्ट्रेशन कर देता है, जो Chapter 7 के रूल्स को फॉलो नहीं करता है, तो इस केस में जो पर इम्प्रिजमेंट होगा, जेल होगा, वो 1 ईयर का होगा या fine of 1 lakh rupees such पर motor vehicle with both. Means कि उसे छः म-, 1 ईयर का जेल भी हो सकता है या उसे 1 लाख रुपए का फाइन देना होगा या दोनों हो सकता है। मीन्स कि कोई motor vehicle है उसका मीन्स कि अल्ट्रेशन कर दिया जो कि डेंजरसली हो सकता है, खतरनाक हो सकता है, जो motor vehicle जो Chapter 7 मेंटेनेंस के जो चैप्टर है कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट मेंटेनेंस, वहाँ उसको फॉलो नहीं करता है, वो जो रूल्स वहाँ पे मेंशन है उसे फॉलो नहीं करता है, तो इस केसेस में उसे 1 लाख रुपीज का फाइन हो सकता है। बशर्ते कि जो भी पर्सन है अगर वो, अ, कन्विक्टेड नहीं कहलाएगा, वो गुनाहगार नहीं कहलाएगा, तब जबकि वो अगर वो प्रूफ कर देता है, ओके, कि अगर प्रूव करता है, ही प्रूव्स that, अगर वो प्रूव कर देता है कि जो वो जब सेल किया था या तो उस समय ही अल्ट्रेशन हो चुका था जो कि Chapter 7 को फॉलो नहीं कर रहा था, या जो बेच रहा है वो बोला कि नहीं मैन्युफैक्चरर से ही हमें इस तरह के प्रोडक्ट्स मिले, तो इस केसेस में वो बच सकता है। अगर जो, अगर मैंने खरीद के लाया तो मैंने बताया कि जब मैंने डीलर से ख़रीदा था तो उस समय ये प्रॉब्लम था, तो मैं प्रूफ कर देता हूँ तो मुझे ये फ़ाइन नहीं लगेगा। अगर डीलर ने बता दिया कि मैन्युफैक्चरर ने इस तरह से हमें प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया गया था, तो ये चीज़ें फ़ाइन नहीं लगेगा, तब जाके वो मैन्युफैक्चरर को वो फाइन लगेगा। उस केसेस में क्या होगा, सेक्शन 2 है कि अगर जैसे सबसेक्शन 1 में हम लोगों ने पढ़ा कि जो भी प्रॉब्लम है अगर वो मैन्युफैक्चरर के द्वारा किया गया है, अगर इस ये डीलर या जो हमने, हमने खरीदा और हमें, हमने बता दिया कि मैं प्रूव कर दिया कि नहीं मेरे से ये गल मैंने नहीं किया अल्ट्रेशन इसमें, ये पहले से ही प्रॉब्लम था इसमें, ओके, तो इस केसेस में मैन्युफैक्चरर के द्वारा ये गलती हुआ है तो मैन्युफैक्चरर को इम्प्रिजमेंट हो सकता है 1 ईयर का या 100 करोड़ रुपीज का फाइन हो सकता है, या दोनों हो सकता है, ओके। इस केसेस में जैसे, जैसे गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया कि आपको अब जो व्हीकल बनाएंगे अब उस सारे में एबीएस सिस्टम होना चाहिए, तो अगर वो नहीं फॉलो करते तो ये सब चीज़ें उन पे लगेगा, ओके, उन्हें जेल हो सकता है 6 मंथ का, ओके, 1 ईयर का, सॉरी 1 ईयर का, और 100 करोड़ का उनको फाइन लग सकता है। जो सबसेक्शन 3 है, जो whoever sales or offer to sell permit sale or component of motor vehicle which has been notified as a critical safety component by central government, means कि क्रिटिकल सेफ्टी कंपोनेंट है, मीन्स कि जैसे कुछ नोजल्स हो गए वो सब, जैसे उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया कि ये क्रिटिकल सेफ्टी कंपोनेंट है और उसे Chapter 7 के रूल्स रेगुलेशन के द्वारा बनाना है। अगर वो फॉलो नहीं होता तो उसे 1 ईयर का imprisonment और 1 लाख रुपीज पर सच कंपोनेंट और विथ बोर्ड। मीन्स कि अगर ऐसा कंपोनेंट क्रिटिकल कंपोनेंट को सेल करता है और वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो रूल्स है उसके द्वारा वो फॉलो नहीं किया जाता, तो इस केसेस में उसे 1 ईयर का जेल या 1 लाख रुपए पर सच कंपोनेंट, मीन्स हर एक कंपोनेंट के लिए उसे 1 लाख रुपए का जुर्माना या दोनों हो सकता है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है subsection 4, whoever being the owner of a motor vehicle alter a motor vehicle, means कि अगर कोई motor vehicle का ओनर है, हमने motor vehicle को खरीदा और उसके अल्ट्रेशन कर दिया। ओके, अल्ट्रेशन मतलब समझ है ना, उसको जैसे, जैसे कोई कपड़ा का अल्ट्रेशन मतलब क-, काट छाट कर देना, इधर उधर उसके काट छाट कर देना, इस तरह से समझ रहे हैं। तो motor vehicle के जो पार्ट है उसको अल्ट्रेशन करते हैं तो इस केसेस में भी उसे पनिशमेंट मिलेगा, क्योंकि जो भी व्हीकल्स बनते हैं मैन्युफैक्चरर के द्वारा वो सेंट्रल मोटर व्हीकल्स रूल्स है उसको देखकर उसके जो रूल्स रेगुलेशन उसके जो नॉर्म्स है उसको फॉलो करके बनाया जाता है, तो आप उसमें अल्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं। ओके, तो उस केसेस में इम्प्रिजमेंट जो होगा वो 6 मंथ्स का होगा और फाइन जो होगा 5000 रुपीज पर सच अल्ट्रेशन, मीन्स कि पर अल्ट्रेशन आपको 5000 रुपये का फाइन लगेगा या 6 मंथ का जेल हो सकता है या दोनों हो सकता है। ओके, ये चीज़ें यहाँ पे मेंशन है सेक्शन 182 ए में। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है सेक्शन 182 बी, ये भी 2019 के अमेंडमेंट में ऐड किया गया। Punishment for contravention of section 62 A. 62 A क्या है? Provision of registration and issuance of certificate of fitness to oversized vehicle. तो ओवरसाइज जो व्हीकल होते हैं उसका प्रोहिबिटेड रजिस्ट्रेशन है। ओके, मतलब रजिस्ट्रेशन, अ, प्रोहिबिटेड है। ओके, तो whoever contravenes the provisions of section 62A shall be punishable with fine and which shall be not be less than 5000 rupees but may extend to 10,000 rupees. Means कि प्रोहिबिटेड है रजिस्ट्रेशन, ओके, या certificate of fitness to oversize vehicle, जो भी ओवरसाइज्ड व्हीकल है उसका प्रोहिबिटेड है और उसको कंट्रवेशन करता है कोई भी, तो उस केसेस में उसे फाइन लगेगा 5000 रुपीज या दस हजार, पाँच हजार से लेके 10,000 तक का फाइन लगाया जा सकता है।
नेक्स्ट जो है हमारा section 183 driving at excessive speed etcetera, means कि एक्सेसिव स्पीड में आप ड्राइव करते हैं तो आपको क्या पेनल्टीज देना होगा या क्या पनिशमेंट मिलेगा, ये चीज़ है। तो जो भी सेक्शन हमने 112 shall be punishable in the following manner, means कि एक्सेसिव स्पीड में, जो सब सेक्शन 1 में है, जो पॉइंट 1 है, इसमें अगर एल एम भी है लाइट motor vehicle, तो उसमें अगर आप एक्सेसिव स्पीड में चलाते हैं तो 1000 रुपीज का पनिशमेंट होगा, 1000 रुपीज का, जो कि एक्सटेंड हो सकता है 2000 रुपये तक। Okay, where is such motor vehicle is medium goods vehicle, okay, या मीडियम पैसेंजर व्हीकल या हैवी गुड्स व्हीकल या हैवी पैसेंजर व्हीकल, तो उस केसेस में जो फाइन होगा वो 2000 का फाइन होगा या उससे एक्सीड करके वो 4000 तक के फाइन लग सकते हैं। ओके, ये सब अमेंडमेंट के बाद के चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। इसमें जो शुरुआत के जो थे प्रीवियस बिफोर अमेंडमेंट, उसे मैंने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया है, क्योंकि बहुत सारे थी जो ये चीज़ें आपको जो भी क्वेश्चंस में आएंगे वो अमेंडमेंट के ही आएंगे, क्योंकि जो आपके एग्जाम है 2019 में अमेंडमेंट हो गया है, उसके बाद ही सारे जो भी नोटिफिकेशन आए हैं और जो भी क्वेश्चंस होंगे आएंगे वो 2019 के अमेंडमेंट के बाद के ही बनेंगे। आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि प्रीवियस कितने थे और अब कितने हो गए हैं, तो इस केसेस में आपको तो जो इम्पोर्टेंट है उसको मैंने वहाँ पे मैंने प्रीवियस का भी बताया और अभी के अमेंडमेंट के भी बताए हैं। ओके, जो सबसेक्शन 3 है, अगर कोई पर्सन कन्विक्टेड नहीं कहा जाएगा और मीन्स कि जो अपराध है उसके लिए कन्विक्टेड नहीं हुआ तब तक जब तक कि कोई भी पर्सन है जो विटनेस हो, गवाही देगा कि हाँ मैंने उसे देखा है, ड्राइविंग स्पीड बहुत ज़्यादा था, ड्राइविंग डेंजरसली कर रहा था, एक्सेसिव स्पीड था उसके, या जो भी मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लगे रहते हैं चौक चौराहे पे आप देखे होंगे, उससे पता चल जाता है कि हाँ कोई व्हीकल्स कितने स्पीड में है। तो इस केसेस में अगर ये पता चलता है तभी जाके ये सब फाइन लगाया जा सकता है, नहीं तो कोई भी व्हीकल्स के जो, अ, जैसे पुलिस डिपार्टमेंट के जो motor vehicle inspector हुए वो फाइन लगा सकते हैं इस केसेस में कि हाँ आपने एक्सेसिव, अ, ड्राइव किया है आपको फाइन लगता है, तो ऐसे नहीं लगा सकते हैं। वो भी, वो भी कोई विटनेस होना चाहिए या मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से वो कैप्चर किया गया हो कि हाँ ये इतने स्पीड में यहाँ से निकला है। नेक्स्ट है हमारा सेक्शन 184 ड्राइविंग डेंजरसली। तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं ड्राइविंग डेंजरसली में क्या-क्या चीज़ें हैं, जैसे कोई भी रेड लाइट को जंप करता है या वायलेट करता है स्टॉप साइन को, या जो कम्युनिकेशन डिवाइस है, जो जैसे मोबाइल फ़ोन है, तो ये सब चीज़ें का यूज करता है, या पासिंग या ओवरटेकिंग करता है other vehicles in a manner of contrary to law, to law means कि कोई जैसे कहीं पे ओवरटेक मना है तो वहाँ पे वो ओवरटेक कर रहा है, तो इस केसेस में भी वो डेंजरसली में आएगा, ड्रा-, ड्राइविंग डेंजरसली, ये सब चीज़ें ड्राइविंग डेंजरसली है। Okay, driving against the authorised flow of traffic, okay, ये सब चीज़ें हैं। तो इस केसेस में क्या लगेगा फाइन? पहले जो फाइन था वो फाइन था वन थाउजेंड रुपीज, ड्राइविंग डेंजरसली के केस में वन थाउजेंड रुपीज का फाइन था, लेकिन अब जो है which may not extend, which may extend to 1 year but shall not be less than 6 months, or with fine which shall not be less than 1000 rupees but may extend to 5000 rupees or with both. अगर ड्राइविंग डेंजरसली है तो इस केसेस में अब जो अमेंडमेंट के बाद है वो है कि अगर जेल जो है उसे कम से कम 1 ईयर का मतलब एक्सटेंड किया जा सकता है, 1 साल का जेल, या लेस देन 6 मंथ, मीन्स अगर जेल होता है तो 6 मंथ का जेल तो मिनिमम होगा ही होगा, या उसे एक्सटेंड करके 1 ईयर का होगा, और जो फाइन होगा वो मिनिमम 1000 रुपीज का होगा, जिसे बढ़ा के 5000 तक किया जा सकता है। ओके, या दोनों हो सकता है, ये ऐसा भी मेंशन है, दोनों भी हो सकता है। अगर कोई ऐसा केस सेकेंड टाइम करता है, मीन्स ड्राइविंग डेंजरसली पहला बार करता है, फाइन लगता है, छूट जाता है, लेकिन बाद में वो फिर सेकेंड टाइम वो पकड़ा जाता है, तो इस केसेस में जो उसे जेल होगा, इम्प्रिजमेंट होगा, वो 2 इयर्स का होगा, और जो फाइन लगेगा वो 10,000 रुपीज का लगेगा। ओके, पहले जो ये फाइन था वो 2,000 रुपीज का फाइन था। Okay, section 185, driving by a drunken person और by a person under the influence of drugs. तो जो भी ड्रंकन पर्सन होते हैं, जो शराब पी के गाड़ी चलाते हैं या कि ड्रग के इन्फ्लुएंस में गाड़ी चलाते हैं, ओके, तो इस केसेस में क्या पेनल्टीज है, फाइन है, ये चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। अगर जो ब्लड है, अगर उसका चेक किया जाता है, अगर ब्लड में उसे 30 मिलीग्राम पर 100 एम एल अल्कोहल अगर मिलता है तो उसे माना जाएगा कि वो इन्फ्लुएंस ऑफ ड्रग्स है। ओके, 30 मिलीग्राम पर 100 एम एल में अल्कोहल मिलता है अगर ब्लड में, तो अगर उससे ज़्यादा मिलता है तो वो इन्फ्लुएंस ऑफ ड्रग्स माना जाएगा। ओके, तो इस केसेस में जो पहले जो लगता था फाइन वो था 2000 रुपीज का। ओके, और इम्प्रिजमेंट क्या था, 6 मंथ का, 6 मंथ का जेल और दो हज़ार, दो हज़ार रुपये का फाइन था। लेकिन अब इसे बढ़ा के कर दिया गया है 10,000 रुपीज। मीन्स कि अगर कोई, दारू पीकर गाड़ी चला रहा है तो उसे दस हजार रुपये का फाइन लगेगा या दोनों लग सकता है। ओके, अगर यही चीजें वो सेकेंड टाइम्स करता है तो उसे जो जेल की सजा होगी वो दो साल की सजा होगी और, और जो फाइन लगेगा वो पंद्रह हजार का फाइन लगेगा। पहले ये क्या था, तीन हजार का फाइन था, पहले तीन हजार का फाइन था सेकेंड टाइम्स करने पे, और उसे बढ़ा के अब कर दिया गया पंद्रह हजार का फाइन या दोनों। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है section 186, driving when mentally और फिजिकली अनफिट टू ड्राइव। जो ड्राइविंग कर रहे हैं, जो मेंटली फिट नहीं है, फिजिकली अनफिट है, तो इस केसेस में अगर कोई ड्राइव करता है, मीन्स कि वो ड्राइव करने लायक नहीं है और तब भी ड्राइव कर रहा है, मेंटली फिट नहीं है, ओके, तो इस केसेस में उसे जो फाइन लगेगा, पहले जो फाइन था वो टू हंड्रेड रुपीज का फाइन था, ओके, टू हंड्रेड रुपीज का फाइन था पहले, लेकिन अब इसे बढ़ा के वन थाउजेंड रुपीज कर दिया गया। अगर वो मेंटली या फिजिकली अनफिट है, अगर वो ड्राइव करता है तो इस केसेस में जो उसे जुर्माना लगेगा वन थाउजेंड रुपीज का जुर्माना लगेगा। अगर यही चीज़ें वो सेकेंड टाइम करता है तो पहले लगता था पाँच सौ रुपये, अब उसे बढ़ा के दो हजार रुपीज कर दिया गया है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा section 187 punishment for offences relating to accident. तो जो भी पनिशमेंट लगेगा, पनिशमेंट मिलेगा एक्सीडेंट के रिलेटिंग है, मतलब कि कोई भी सेक्शन 132 हमने पढ़ा था, duty to driver to stop in certain cases, means कि कोई एक्सीडेंट होता है तो आपको वहाँ पे रुकना है, आपको वहाँ पे हेल्प करना है, गोल्डन आवर में उसे ले जाना है, उसे एक्सीडेंट जो हॉस्पिटल है उसको जो फर्स्ट जो ट्रीटमेंट होता है वो हो। ओके, फर्स्ट 132 में क्या है, duty to of owner motor vehicle to give information. अगर कुछ इस तरह के एक्सीडेंट होते हैं तो आपको जो भी इंफॉर्मेशन है उसे आपको देना है, ये आपका ड्यूटी बनता है। सेक्शन 134 है। अगर ये सब का वायलेशन करता है कोई भी आदमी, ओके, तो इसके लिए जो पनिशमेंट होगा वो पनिशमेंट होगा थ्री मंथ्स का। पहले थ्री मंथ्स का इंप्रिजमेंट था, लेकिन अब इसे बढ़ाकर सिक्स मंथ कर दिया गया है। मीन्स कि पहले अगर इस ये सब चीज़ों को फॉलो नहीं कोई करता है तो पहले तीन मंथ का था जेल, अब उसे बढ़ा के छः मंथ कर दिया गया। और जो फाइन है पहले फाइव हंड्रेड रुपीज का था, जिसे बढ़ा के दस गुना कर दिया गया। आपसे इस तरह फाइव थाउजेंड रुपीज, आपको इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि अगर कोई बंदा सेक्शन इस तरह के जो सेक्शंस हैं उसे फॉलो नहीं करता है तो कितना गुना इसमें फाइन में वृद्धि कर दिया गया। तो आपको बोला जा सकता है आप दस गुना टेन टाइम्स या इस तरह के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। तो आपको जो इम्पोर्टेंट है उसे उसके जो पुराने जो पेनल्टीज है, नए पेनल्टीज है, वो भी ध्यान में रखना है। लेकिन आपको 2019 के बाद जो भी पेनल्टीज है उसे तो याद रखना ही है। ओके, तो पहले तीन मंथ का जेल था, छः मंथ का जेल हो गया। पहले फाइव हंड्रेड रुपीज़ का फाइन था, लेकिन अब उसे बढ़ा के 5000 कर दिया जाए गया है, या दोनों हो सकता है, जेल भी हो सकता है और फाइन भी हो सकता है। अगर ये, अ, जो है, जो, अ, कन्विक्टेड कोई पर्सन है, पहले करता है और फिर बाद में भी ये सेकेंड टाइम्स ये करता है अंडर दी, तो इसका जो जेल होगा पहले 6 मंथ था उसे, मतलब सेकेंड टाइम्स करता है तो पहले 6 मंथ था, लेकिन अब उसे बढ़ाया गया 6000 रुपये। और जो पहले जो फाइन था अगर सेकेंड टाइम्स करता है तो 1000 रुपीज़ का, उसे बढ़ा के 10,000 रुपीज़ कर दिया गया है, या दोनों सेकेंड टाइम्स करता है तो इस तरह के केसेस फाइन लगेंगे उसे। Section 188 punishment for abatement of certain offences. तो जो अबेटमेंट होते हैं मीन्स कि whoever abets the commission of an offence under section 184, under section 185 और section 186 shall be punishable with the punishment provided for the offences. Means कि जो, अ, ऑफेंस है, जो अपराध किए हैं सेक्शन 184, 185, 186 में, तो इसमें स-, जो कमीशन है वो डिसाइड कर सकती है, उसके जो, उसके जो, अ, पेनल्टीज है उससे कमी कर सकती है, एबेट्स कर सकती है, कमी कर सकती है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा section 189 racing and trials of speeds. तो आप रेसिंग नहीं कर सकते। हम लोगों ने बहुत सारे जो सेक्शन थे प्रीवियस सेक्शन, जो बिहार मोटर व्हीकल्स रूल्स भी पढ़ रहे थे, तो वहाँ पे हमने पढ़ा था रूल्स में भी कि आप रेस या ट्रायल्स नहीं कर सकते हैं, आपको परमिशन लेना होगा। अगर आपने विदाउट कोई परमिशन के आप इस तरह के रिटर्न कोई भी चीज़ नहीं है, आपके कोई पर आपको रिटर्न कुछ नहीं है और आप इस तरह के रेसिंग या ट्रायल करते हैं स्पीड का, तो पहले जो था 1 मंथ का जेल था, लेकिन अब इसे बढ़ा के 3 मंथ का जेल कर दिया गया है। और पहले जो फाइन था वो 500 रुपीज का था, लेकिन अब उसे बढ़ा के 5000 रुपया कर दिया गया है, या दोनों। अगर इसी फाइन, इसी चीज़ों को अगर सब्सिक्वेंट दोबारा करता है, पहले किया हुआ है फिर से वही चीज़ करता है, रेसिंग या ट्रायल में पकड़ाता है, तो उसके इस केसेस में उसे जेल जो 1 ईयर का होगा और फाइन जो होगा 10,000 रुपये का होगा, या दोनों हो सकता है। ओके, ये चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। नेक्स्ट जो हमारा है section 190 using vehicles in unsafe condition. Means कि व्हीकल है, मीन्स कि कोई ट्रेलर है, जो कि मान लेते हैं ट्रेलर है कोई, तो ट्रेलर अनसेफ है, मीन्स कि उसमें उसके जो नट बोल्ट है वो सब ढीले हैं, या इस तरह के जो प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम है जिसके कारण, अ, दूसरे पर्सन को प्रॉब्लम हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है कुछ पब्लिक प्लेसेस में, तो पहले जो था 250, 250 रुपये का फाइन लगता था। ओके, लेकिन अमेंडमेंट के बाद उसे 1500 मतलब कि 1500 रुपये का फाइन कर दिया गया है। ओके, अगर ऑफ, अ, अगर इस तरह के विथ अगर क्या होता है कि किसी का बॉडी इंजरी होता है, मीन्स कि अगर कोई बंदा गाड़ी चला रहा है और उसे कोई जो चेक कर रहे हैं motor vehicle के जो भी अथॉरिटी हैं, अगर उसे पाया गया कि वो अनसेफ कंडीशन में व्हीकल्स को चला रहा है, तो इस केसेस में तो उसे जो अमेंडमेंट में 1500 रुपीज़ का फाइन लगेगा। लेकिन अगर कोई इंजरी होता है, बॉडी इंजरी हो जाता है किसी का, तो इस केसेस में 5000 रुपीज़ का फाइन लगेगा। पहले क्या था, 1000 का फाइन, जिसे बढ़ा के 5000 का फाइन कर दिया गया है। और उसे इम्प्रिजमेंट भी हो सकता है, 3 मंथ का इम्प्रिजमेंट जेल भी हो सकता है। अगर यही चीज़ें वो दोबारा पकड़ाता है तो इस केसेस में उसका जो जेल की जेल हो सकता है, 6 मंथ का जेल हो सकता है, और जो फाइन है वो 10,000 का फाइन होगा, या जब बॉडी इंजरी या कोई भी प्रॉपर्टी का डैमेज होता है तो। कोई भी पर्सन अगर ड्राइव करता है व्हीकल्स, जो भी व्हीकल्स में डेंजरस या हैजार्डस नेचर के, ए, कोई चीज़ें हैं जिसके कारण कोई ह्यूमन एक्सीडेंट होता है, डेंजर, ए, एक्सीडेंट होता है, तो इस केसेस में पहले जो फाइन था वो 3000 का फाइन था, लेकिन अब इसमें अमेंडमेंट कर दिया गया। क्या किया गया, उसे 10,000 का फाइन लगेगा और disqualification for holding licence for a period of 3 months. Means इसमें पहले था सिर्फ 3000 का फाइन देना पड़ता था और निश्चिंत से होके चलाइए आप गाड़ी, लेकिन पहले अब क्या कर दिया गया कि 10,000 का फाइन और ड्राइविंग लाइसेंस को 3 मंथ के लिए डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ये थे टोटल हमारे सेक्शन 177 से लेके हमने वन सेवन, अ, सेक्शन वन, अ, वन नाइन्टी तक हमने कवर किया है। ओके, नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम लोग सेक्शन 191 से लेके 210 टोटल चैप्टर 13 के जो सेक्शन है उसे कवर करेंगे। आई, अ, आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा ये चीज़ें। आप लोग ज़रूर इसके नोट्स बनाएं ताकि आप लोगों को रिवीजन करने में आसानी हो सके। Thanks for watching.